जय श्री राम। आज मैं जिस विषय पर आप सबसे बात करने जा रही हूँ, वो विषय सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और सभी को जानना भी उतना ही ज़रूरी है, क्योंकि किसी भी चीज़ का जब तक ज्ञान नहीं होता, ना ही तो हमें उसका करने में मन लगता है और ना ही हम पूर्णतः सफलता प्राप्त कर सकते हैं। तो आज का जो मेरा विषय है उसका नाम है ईश्वर तत्व या भगवान तत्व। अब आप सब में से बहुत ने ये सुना भी नहीं होगा, क्योंकि सब तरह की दुनिया की ईश्वर तत्व भी कुछ होता है या भगवान तत्व भी कुछ होता है। ईश्वर तत्व को अगर मैं बिल्कुल साधारण भाषा में बोलूं तो उसका मतलब होता है कि ईश्वर का ज्ञान। तो ईश्वर का ज्ञान हमें जब तक नहीं होगा तो हम उस रास्ते पर चलने का बिल्कुल भी प्रयास नहीं करेंगे। तो थोड़ा बहुत तो ज्ञान हमें होना ही चाहिए जब भी हमारी रुचि होती है, क्योंकि आप जैसे भगवान के नाम को रोज़ श्रवण करेंगे, भगवान के सत्संग को सुनेंगे, भगवान की बातों को सुनेंगे, उसके गुणों को सुनोगे, उसके ज्ञान को सुनोगे, तो ही आपका मन उस तरफ लगेगा। और पूर्णतः ईश्वर ज्ञान को तो वही मनुष्य समझ सकता है जिसके ऊपर उसकी कृपा हो चुकी है। कृपा होने के बाद तो पूर्णतः ईश्वर अपने आप ही उस इंसान के अंदर अथाह ज्ञान का भंडार भर देते हैं। और वो पूर्णतः कृपा जब ही होगी जब हम पहले रास्ते पर चलना शुरू करेंगे, जब ही तो मंजिल पर पहुंचेंगे। तो मेरे एक यही कोशिश और प्रयास है कि आप इस ईश्वर के ज्ञान को जाने कि वास्तव में क्या तत्व है भगवान का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। विज्ञानानंद ब्रह्म अनादि और अनंत है। उसके किसी एक हिस्से में यानी एक अंश में त्रिगुणमयी माया सहित जड़ चेतन में यह समस्त संसार है। ब्रह्म के जिस अंश में यह संसार है उस अंश को सगुण ब्रह्म और जिस अंश में संसार नहीं है उसको निर्गुण ब्रह्म कहते हैं। उस सगुण ब्रह्म को ही सर्वज्ञ, सर्वेश, सर्वव्यापी आदि शब्दों से संकेत किया जाता है और वही इस माया सहित जड़ चेतन संपूर्ण संसार का ज्ञाता, ईश और अंतर्यामी है। उसी के सकाश से मन मनन करता है, बुद्धि निश्चय करती है और संपूर्ण संसार प्रकाशित होता है। वह अनंत है, अपार है, अनादि है, अचल है, ध्रुव सत्य है, नित्य है, सत्य और आनंदमय है।
माया जड़ और विकारी है। माया को ही प्रकृति कहते हैं। यह प्रकृति परमेश्वर की शक्ति है और उसी के अधीन है। इसके भी दो भेद हैं, विद्या और अविद्या। जिसके द्वारा सत्य, असत्य समस्त वस्तुएँ यथार्थ रूप से जानने में आती हैं, उस ज्ञान शक्ति का नाम विद्या है। और जिसके द्वारा आवृत हुए सारे जीव मोहित हो रहे हैं, उसका नाम अविद्या है। इस अविद्या का नाश विद्या से ही होता है। चौबीस तत्वों में विभक्त हुआ जड़ संसार प्रकृति का ही विस्तार या कार्य है। मूल प्रकृति से महत्व और महत्व से अहंकार और अहंकार से पंचतन मात्राओं की उत्पत्ति होती है। फिर अहंकार से मन और पंचतन मात्राओं से पाँच ज्ञानेंद्रियाँ, पाँच कर्मेंद्रियाँ और पाँच स्थूल महाभूतों की उत्पत्ति होती है। अब आपको ज्ञानेंद्रियाँ तो पता ही होगा, मैं आपको बता देती हूँ। देखो, ज्ञानेंद्रियाँ होती हैं जिनको इंग्लिश में सेंस ऑर्गन्स बोलते हैं, यानी कि हमारी आँखें नेत्र, और रसना मतलब जीभ होती है, और नासिका मतलब नाक, और स्रोत मतलब जिससे हम सुनते हैं कान, और शुद्ध शब्द होता है त्वक यानी त्वचा। ये पाँच हमारी ज्ञानेंद्रियाँ हैं और पाँच ही कर्मेंद्रियाँ हैं। उसमें हाथ, पैर, मुख, गुदा और उपस्थ, पाँच ही हमारी पंचतन मात्राएँ हैं। वो कौन सी हैं? शब्द, स्पर्श, रूप, रस और गंध तन मात्रा। और पाँच महाभूत हैं, वो कौन कौन से हैं? आकाश, वायु, तेज, जल और पृथ्वी। क्योंकि बहुत से लोगों को पता नहीं होगा तो इसलिए मैंने आपको बता दिया कि कौन सी कर्मेंद्रियाँ होती हैं और कौन ज्ञानेंद्रियाँ होती हैं, कौन सी। इस प्रकार मूल प्रकृति सहित 24 तत्व माने गए हैं। इन सबको मिलाकर मूल प्रकृति सहित 24 तत्व माने गए हैं। अब माया के द्वारा आवृत हुए व्यष्टि चेतन को जीव कहते हैं।
ये जीव माया के संबंध में नाना और असंख्य हैं, यानी नाना मतलब भिन्न भिन्न हैं और बहुत सारे हैं। परमेश्वर का अंश होने पर भी माया के साथ संबंध रहने के कारण इसकी जीव संज्ञा मानी गई, यानी जीव बोला गया है। और जीव का यह संबंध अनादि और शांत है। उस माया के अविद्या अंश यानी अज्ञान से जीव मोहित है। विद्या के द्वारा अविद्या का नाश होने से जीव परमात्मा को प्राप्त हो जाता है। और जिस तरह ईंधन को जलाकर अग्नि स्वयं शांत हो जाती है, वैसे ही अविद्या या अज्ञान का नाश करके विद्या या ज्ञान भी शांत होता है। तब माया से रहित जीव केवल अवस्था को अर्थात सच्चिदानंद घन परमात्मा में तद्रूपता को प्राप्त होता है, यानी भगवान के सच्चे स्वरूप, सच्चे रूप को प्राप्त हो जाता है। जीव समुदाय के भी दो भेद हैं, एक होता है स्थावर और दूसरा होता है जंगम। देव, मनुष्य, पशु, पक्षी, कीट पतंग आदि चल, चलने वाले जीवों को जंगम और वृक्ष, लता, पर्वत आदि जो स्थिर रहने वाले हैं उन जीवों को स्थावर कहा जाता है। इस जड़ चेतन में संसार से परमेश्वर भिन्न भी है और अभिन्न भी है। जैसे पुरुष से या मनुष्य से, मतलब किसी भी मनुष्य को हो सकता है स्वप्न, तो मनुष्य से स्वप्न की सृष्टि है और आकाश से वायु। वायु की उत्पत्ति आकाश से होती है और उसका आधार भी आकाश है। आकाश से उत्पन्न होने के कारण वायु उससे अभिन्न है और आकाश में आकाश से अलग होकर रहती हुई प्रतीत होने से उससे भिन्न भी है। इसी तरह जिस पुरुष को स्वप्न आता है उसी से स्वप्न सृष्टि की उत्पत्ति होती है और वही उस स्वप्न के संसार का आधार है। पुरुष से ही उत्पन्न होने से स्वप्न उससे अभिन्न है और स्वप्न समय में पृथक प्रतीत होने के कारण भिन्न भी है। इसी तरह सगुण ब्रह्म परमेश्वर अभिन्न निमित्तोपादान कारण होते हुए भी भिन्न और अभिन्न है तथा वही ईश ज्ञाता, व्यापक और अंतर्यामी है। जीव को स्वप्न सृष्टि की प्रतीति मोह से होती है और ईश्वर को सृष्टि की प्रतीति अपनी योग शक्ति या लीला से होती है। ईश्वर स्वतंत्र है और जीव परतंत्र है।
जिसको संसार भिन्न रूप से प्रतीत होता है उसको बंधन कहते हैं, और जिसको नहीं होता उसको नहीं। यह बंधन न स्वाभाविक है और न आगंतुक है, परंतु अनादि शांत है। आवरण या बंधन अज्ञान या अविद्या को कहते हैं। यह आवरण माया मोहित जीव को है, इसलिए इस बंधन से छूटने का प्रयास अवश्य करना चाहिए। बंधन से छूटने का उपाय तत्व ज्ञान, जो सांख्य योग, भक्ति योग, निष्काम कर्म योग आदि साधनों से प्राप्त होता है। इसलिए संपूर्ण चराचर जीवों को परमेश्वर का स्वरूप समझ निष्काम प्रेम भाव से अपने अपने वर्णाश्रम के अनुसार कर्मों द्वारा उनका सेवा सत्कार करना उस सर्वव्यापी निराकार ब्रह्म की पूजा है। भगवान ने स्वयं कहा है गीता में, जिस परमात्मा से सर्वभूतों की उत्पत्ति हुई है और जिससे यह सर्व जगत व्याप्त है, उस परमेश्वर को अपने स्वाभाविक कर्मों द्वारा पूज कर मनुष्य परम सिद्धि को प्राप्त होता है। ये पूरी जो सृष्टि है ना, ये परमात्मा का ही रूप है। ये परमात्मा, पूरी सृष्टि परमात्मा है और परमात्मा ही पूरी सृष्टि है। आप छोटे से शब्दों में अगर समझेंगे तो ईश्वर को, ईश्वर तत्व को आप जिसने देखो, अब भगवान कहते हैं अगर पूरी सृष्टि से तुम प्यार करोगे तो ईश्वर से प्यार करते हो, अगर तुम किसी को भी दुख देते हो तो फिर वो दुख ईश्वर को ही होता है। इसलिए पूरी सृष्टि ही परमात्मा है, ये स्वयं भगवान ने कहा है। अब हम सबको अपने अपने भाव और रुचि के अनुसार सर्वव्यापी विज्ञानानंद परमात्मा की शिव विष्णु आदि किसी भी एक की मानसी या पार्थिव प्रतिमा को निमित्त बनाकर परमेश्वर के प्रभाव को समझते हुए श्रद्धा और प्रेम भाव से शास्त्र विधि के अनुसार उसकी पूजा अर्चना करना परमेश्वर की ही पूजा है। आप किसी को भी निमित्त बना लो, किसी भी, सब भगवान ने कहा है आखिर में मुझे ही प्राप्त होगी। भगवान, आप जिस भी भगवान को मानते हैं, भगवान उसमें उसके प्रति आपकी उसके प्रति श्रद्धा उत्पन्न कर देते हैं।
और जो मनुष्य इस प्रकार पूजा करते हैं, इस दुख रूप संसार बंधन से सदा के लिए छूटकर सारे दुख, कष्ट, सब हर तरह की पीड़ाएँ उसकी खत्म हो जाती हैं और अंत में जाकर वो परमात्मा को ही प्राप्त होता है। तो आज के लिए इतना ही, और मैं उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। और मेरी सिर्फ सिर्फ आपसे एक ही निवेदन है मेरा, भलाई लाइक ना करें, भलाई सब्सक्राइब ना करें, बल्कि औरों के पास इसको बिल्कुल शेयर कर दें, क्योंकि यही असली परम धन है। मैं हर वीडियो में बताती हूँ, पता नहीं किसकी मतलब कौन इसको सुन ले और किसकी किस्मत के दरवाजे खुल जाएं, और वो भी आपके द्वारा, तो आपके खाते में भी स्वतः ही मतलब पुण्य जुड़ जाता है। तो आज के लिए इतना ही। जय श्री राम।